Hello guys, welcome back to magical life motivation. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राधे राधे, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। दुआ करता हूँ आप अपनी जिंदगी में खुश होंगे, खुश रहने की कोशिश करते होंगे। आज इस tarot कार्ड में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में क्या बदलाव आएगा। नेक्स्ट 15 डेज की एनर्जी हम चेकआउट कर रहे हैं। आने वाले 15 दिनों में क्या बदलाव आएगा आपकी जिंदगी में, आपकी पार्टनर की तरफ से क्या एक्शन होगा, क्या वो रियलाइज कर रहे हैं, क्या उनको एहसास है कि आपके ऊपर क्या बीत रही है, या इस रिश्ते में उनको क्या एक्शन लेना चाहिए, क्या सोच है उनकी, या सोच में क्या बदलाव आया है, ये जानने की कोशिश करेंगे। Full moon energy, new moon energy आपके पार्टनर के ऊपर और इस रिश्ते के ऊपर क्या इफेक्ट कर रहा है, ये जानने की कोशिश करेंगे। जनरल रीडिंग है तो जनरल गाइडेंस की तरह ही लीजिए, अपने ऊपर सब चीजें मत लीजिए क्योंकि ये आपका personal reading तो है नहीं, ये जनरल रीडिंग है और सभी राशि वालों के लिए है। साथ ही साथ प्लीज लाइक कीजिए इस वीडियो को और एनर्जी एक्सचेंज कीजिए। अगर आप नए हैं और आप जानना चाहते हैं ऐसे अपने लव लाइफ के बारे में तो प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पर लाइव भी किया जाता है जहां पर आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए जल्दी से अपने पार्टनर का नाम लीजिए और अगर आप personal reading लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर सिर्फ और सिर्फ आपको मुझे whatsapp के ऊपर मैसेज करनी है। चलिए देखते हैं कि आज आपके पर्सन की एनर्जी में क्या है, पर्सन क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं और अगले आने वाले 15 दिन में क्या बदलाव आने वाला है आपकी जिंदगी में। यूनिवर्स क्या चेंज ला रहा है आपके रिश्ते में, आपकी जिंदगी में, आपकी लव लाइफ में, जानने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट 15 डेज के लिए एनर्जी होगी। नेक्स्ट 15 डेज में क्या बदलाव आ रहा है आपकी जिंदगी में। Very good, nice card, magician. Next है three of pentacles, five of wands, empress और सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। <clears throat> यहाँ पर मुझे फील हो रहा है ना जैसे कि बहुत बड़ा बदलाव या ट्विस्ट आपकी जिंदगी में आएगा। अनएक्सपेक्टेड चीजें या जो चीजों के बारे में आपने सोचा नहीं वो होने वाली है आपकी जिंदगी में। पॉजिटिविटी आ रही है, यानी कि, अ, झगड़े या लड़ाई हुई है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, ब्रेकअप है, वो सब भुलाकर एक नई शुरुआत आपके पार्टनर करना चाहते हैं आपके साथ। रीडिंग करते वक्त प्लीज अपने पार्टनर का नाम जरूर लीजिएगा और उनका चेहरा भी याद कीजिए ताकि एनर्जी यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो सके।
यहाँ पर मुझे ये लगता है ना कि सॉर्ट आउट कर रहे हैं पर्सन जो भी प्रॉब्लम्स है, ये हद तक जाना चाहते हैं, इस हद तक कि रिश्ता ठीक करें। और ये डीपली उस, जैसे कि जो भी प्रॉब्लम्स है उसको डीपली जाकर वो सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि ये ऐसा क्यों हुआ, ब्रेकअप क्यों हुआ, नजरअंदाज क्यों हुआ, या फैमिली की वजह से प्रॉब्लम्स है। यहाँ पर मुझे दिखाई देता है फैमिली अगर प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है आप दोनों के बीच, तो कहीं ना कहीं वो सोच रहे हैं या समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ये मुझे दिखाई देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन नंबर के दो कार्ड्स आए लगातार। एक कार्ड ये है कि फैमिली नहीं मान रही शादी को, तो कहीं ना कहीं पर्सन चाहते हैं कि शादी हो, किसी भी हाल में आपके साथ वो शादी करना चाहते हैं या इस रिश्ते को आगे तक लेकर जरूर जाना चाहते हैं। पॉजिटिव कार्ड है एम्प्रेस का, ब्यूटीफुल कार्ड है, ब्यूटीफुल एनर्जी जो ये दिखा रही है कि सक्सेस है, ग्रोथ है, अबंडेंस है, प्यार है, मोहब्बत है इस रिश्ते में। पर्सन फील कर पा रहे, आपके पार्टनर आपसे अटैच्ड है। यहाँ पर मुझे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी ये कहती है कि पर्सन हासिल करना चाहते हैं आपको, आपकी जिंदगी में वापस आ रहे, ट्रैवल करके आ रहे हैं, लॉन्ग डिस्टेंस है तो कहीं ना कहीं वो जो आपका no contact सिचुएशन है या आपसे दूर जाना पड़ा पर्सन को, तो दूरियां बर्दाश्त नहीं हो रही पर्सन को। यहाँ पर मुझे ये भी लगता है ये कार्ड कि किसी की मदद से आप दोनों का रिश्ता जुड़ते हुए नजर आता है। किसी की मदद यानी कि ये हो सकता है कि फैमिली नहीं मान रही थी तो अभी मा-, मान जाएगी, फैमिली आप दोनों को एक करने की कोशिश कर सकती है। पहले बिल्कुल खिलाफ थी आपकी फैमिली, आपके पार्टनर के खिलाफ थी फैमिली इस रिश्ते के, तो फैमिली दोनों मिलकर आप दोनों को एक करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन है, यानी कि अगर आपके पर्सन शादीशुदा है, तो मुझे लगता है कि थर्ड पार्टी उनको खुद छोड़कर जाएगी, क्योंकि जहां पर आपको लगता है ना कि इस रिश्ते में मुझे खुशी नहीं मिल रही, इस रिश्ते में मैं खुश हूं ही नहीं, तो कहीं ना कहीं आप अपने फ्यूचर के बारे में सोचकर आप उस रिश्ते में निकलते, निकल जाते हैं उस रिश्ते में से। तो थर्ड पार्टी अगर मेन रीजन है इस रिश्ते का, यानी कि पर्सन आपकी मैरिड है या पर्सन शादीशुदा है लेकिन खुश नहीं है उस रिश्ते में, तो हो सकता है कि वो उस रिश्ते को खत्म करके आपके साथ रिश्ता वो जोड़े, ये मुझे दिखाई देता है। क्योंकि यहाँ पर बहस होती हुई नजर आती है, थर्ड पार्टी के साथ आपकी पर्सन के झगड़े हो रहे हैं, थर्ड पार्टी के साथ आपकी पर्सन की नहीं बन रही है और वो न्यू बिगिनिंग चाहते हैं आपके साथ, ये मुझे यहाँ पर नजर आता है। नेक्स्ट यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स मुझे ना ये लगता है कि आपका प्यार जीत रहा है, आपका प्यार या आपके प्यार की कदर इस पर्सन को हो रही। मुझे ऐसा लगता है कि छह हफ्तों से आप रिलेशनशिप में हैं, जून महीने से आप रिश्ते में हैं, छह महीने से आप रिलेशनशिप में हैं या छह साल से आप रिलेशनशिप में हो सकते हो।
तो मुझे ये लगता है ना कि पर्सन को भुलाना आपको या इस रिश्ते को खत्म करना बहुत ही मुश्किल है, नामुमकिन आप कह सकते हैं। यहाँ पर मुझे ये लगता है कि पर्सन स्ट्रॉन्ग एम्बिशन के साथ या स्ट्रॉन्ग डिसीजन के साथ आपकी तरफ कदम बढ़ाते हुए नजर आते हैं। पहले हो सकता है कि पर्सन ने झगड़ा करके या आपके साथ जैसे कि बहस हो गई और रिश्ता तोड़ दिया, आपको भी लगा कि रिश्ता खत्म, लेकिन इनका प्यार खत्म नहीं हुआ, रिश्ता खत्म हुआ, no contact सिचुएशन दिया, ठीक है, लेकिन ये नहीं कह सकते आप कि रिश्ता ही खत्म कर दिया, आपको नहीं चाहते, ये नहीं है। यहाँ पर तीन कार्ड्स पॉजिटिव हैं और दो कार्ड्स यहाँ पर नेगेटिव हैं और तीनों कार्ड्स ये मुझे कहते हैं कि पर्सन आपको जीतना चाहते हैं, पर्सन को आपके प्यार की कद्र हो रही है, पर्सन आपको मिसिंग एनर्जी में आ, मुझे नजर आते हैं और पर्सन किसी की हेल्प ले रहे हैं, किसी की मदद से आपकी तरफ बढ़ते हुए नजर आते हैं। इनके ऊपर आपके प्यार का जादू है। इस पर्सन को, आपके पार्टनर को ये लगने लगा है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हुए हो, यानी कि अभी तक ये नजरअंदाज कर रहे थे, आपसे दूर थे, तो ये आना चाहते हैं आपके साथ रिश्ते में वापस। ये न्यू बिगनिंग का कार्ड है, न्यू बिगनिंग है। आप मैनिफेस्ट कर रहे हो इस पर्सन को, तो कहीं ना कहीं पर्सन भी आपकी तरफ खींचे चले आ रहे हैं। पॉजिटिवली मुझे लगता है कि पर्सन आपको अपनाना चाहते हैं। फैमिली की बात है तो यहाँ पर मुझे लगता है कि फैमिली एक तो मान जाएगी या ये पर्सन खुद फैमिली को छोड़कर आपकी तरफ आते हुए नजर आते हैं। मतलब जिस जगह पर आपकी रिस्पेक्ट नहीं है या जिस जगह पर आपको लगता है कि मेरी अहमियत ही नहीं है, मेरी बात कोई नहीं मान रहा है, तो उस जगह पर आप क्यों रुकेंगे? तो ये यहाँ पर सिचुएशन लगती है कि किसी ना किसी के साथ डिस्कशन कर रहे पर्सन, जैसे मैंने कहा कि किसी की हेल्प लेकर ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ सकते हैं, एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट के साथ। एम्प्रेस है, स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट आपको दे सकते हैं कि यस, मुझे ये रिश्ता मंजूर है, मेरी गलती थी कि तुम्हारा साथ छोड़ा। ये सब बातें हो सकती हैं आने वाले पंद्रह दिनों में। ये मुझे एनर्जी नजर आती है कि पर्सन आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, आपको पाना चाहते हैं और पर्सन को रियलाइज हो रहा है कि उनकी खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है। और देखेंगे कुछ कार्ड्स लेकर आपकी जिंदगी में क्या चेंज आ रहा है और पर्सन की तरफ से क्या नेक्स्ट एक्शन होगा विद इन फिफ्टीन डेज, ये क्या एक्शन लेने वाले हैं देखेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं। जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त जिस भी व्यक्ति के बारे में सोचकर वीडियो देख रहे हैं उनकी फीलिंग्स क्या है, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। बहुत सारी चीजें, छुपी हुई बातें आपके सामने आएंगी। साथ ही साथ वन नंबर टू नंबर यानी कि अकेलापन दूर हो रहा है और एक दूसरे के लिए बने हुए हो। ये कहीं ना कहीं आप जैसे फील करते हैं ना कि इस पर्सन के सिवा आप नहीं सोच सकते। जैसे कि भले आपको करोड़ों करोड़पति का रिश्ता आ जाए तो भी आपको नहीं चाहिए। आपको ऐसा रिश्ता चाहिए जहां पर आप खुश हो या आपको प्यार महसूस हो, और कहीं ना कहीं आपको इस पर्सन के साथ प्यार महसूस होता है, या लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप अगर आपका सपना है तो इसी पर्सन के साथ। तो ये कार्ड मुझे कहता है कि यूनिवर्स के ऊपर विश्वास है आपका, और ये पर्सन को जब आप मैनिफेस्ट करते हैं तो एनर्जी से आप कनेक्ट होते हैं, आपका दिल कहता है कि ये पर्सन लौट कर मेरी जिंदगी में आएंगे, इनके पास या इनको कभी भी मेरे जैसा कोई नहीं मिलेगा। ये आपका विश्वास जो है वो सच होते हुए नजर आता है, क्योंकि अभी भी आपके प्यार का जादू इस पर्सन के ऊपर छाया हुआ है। तो ब्यूटीफुल एनर्जी मुझे यही लगती है यहाँ पर कि न्यू बिगनिंग है, रिश्ता आगे जाएगा। और इन्फिनिटी सिंबल मुझे ये कहता है कि कॉन्फिडेंस है कहीं ना कहीं आप में, आपके पार्टनर में, कि हम दोनों एक दूसरे के लिए बने हुए हो और ये रिश्ता आगे तक जाने वाला है। लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप अभी भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। नेक्स्ट कार्ड है एट ऑफ कप्स और फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, यानी कि फैमिली नहीं मान रही थी, जिसकी वजह से पर्सन दूर हट गए थे कि फैमिली नहीं मान रही है, इस रिश्ते में उनको फ्यूचर नहीं दिखाई दे रहा था, सिर्फ और सिर्फ थर्ड पार्टी यानी फैमिली की वजह से, और ये पर्सन आपसे दूर चले गए। इनको लगा ना कि जब तक ये सही नहीं करते सब बातें या सही तरीके से आप अपनी फैमिली को नहीं मनवाते इस रिश्ते के लिए, तब तक वो वापस नहीं आएंगे करके रिश्ता तोड़कर गए हैं। ये यहाँ पर मुझे लगता है कि फैमिली नहीं मान रही यार, हम क्या कर सकते हैं, ऐसा कर कर अगर ये चेक ऐसे कहकर ये चले गए थे, तो ये लौट कर आना चाहते हैं। यहाँ पर शादी की एनर्जी फिर से आई, ऊपर भी है नीचे भी है, कि फैमिली मानेगी जरूर, ये शादी होनी ही है। आपका सपना पूरा होते हुए नजर आता है मुझे। यहाँ पर एनर्जी ऐसी है कि पर्सन नहीं जाना चाहते थे, आपका साथ नहीं छोड़ना चाहते थे, लेकिन जाना पड़ा इस पर्सन को। ऐसी बातें हो गई या फैमिली में ऐसी बहस हो गई, झगड़े हो रहे थे, लड़ाई हो रही थी, जो कि पर्सन को नहीं चाहिए था कि लड़ाई करके या किसी को नाराज करके उनको रिश्ता नहीं जोड़ना था। इनको रिश्ता था कि सबकी सहमति से हो, उनकी फैमिली भी एक्सेप्ट करे आपको, प्यार करे, क्योंकि जब आप शादी करके किसी घर में जाते हैं तो वहां से अगर आपको एक्सेप्टेंस है ही नहीं तो आप कैसे खुश रह सकते हैं। तो ये सब सोचकर पर्सन ने कहीं ना कहीं दिल पे पत्थर रख के आपसे दूरियां बना ली थी। इनकी प्रॉब्लम समझने की कोशिश कीजिए। आप कभी कभार क्या कहते हो कि मेरा ऐसा हो रहा है, मेरा वैसा हो रहा है, लेकिन आप अपने पार्टनर की जगह पर रहकर भी सोचो कि उनको कितनी तकलीफ हो रही है।
और आज इस रीडिंग में मुझे वही दिखाई देता है कि उनको तकलीफ हो रही है। ये दो कार्ड्स मुझे यही लगते हैं कि पॉजिटिवली मुझे ये लगता है ना कि पर्सन आपके साथ रियूनियन चाहते हैं, पर्सन आपके साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चाहते हैं, पर्सन आपको लेकर सीरियस होते हुए नजर आते हैं, पर्सन आपको लेकर हंड्रेड परसेंट मैरिज के बारे में सोच रहे हैं। शादी हो सकती है, शादी फिक्स हो सकती है आने वाले दिनों में। कहीं ना कहीं यहाँ पर दोनों कार्ड्स पॉजिटिव हैं और शादी को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। शादी की एनर्जी यहाँ पर आज स्ट्रांगली आ रही है, रिश्ता जुड़ते हुए नजर आता है। अगर किसी भी हाल में आपको लगता है कि आपकी ऐसी एज नहीं है जहां पर शादी करें, या आपका रिश्ता ऐसा नहीं है जहां पर आप शादी करें, तो मुझे लगता है फिर भी ये रिश्ता जुड़ेगा और जिस टाइप का रिश्ता आप चाहते हैं लॉन्ग टर्म वाला, वो यहाँ पर होते हुए मुझे नजर आता है। पर्सन किसी भी हाल में ना आपको छोड़ना नहीं चाहते या इस रिश्ते को एंड नहीं करना चाहते। भले वो अभी आपसे बात नहीं करते हैं, भले ये पर्सन ने आपको ब्लॉक किया है, तो ये इसके पीछे कुछ ना कुछ वजह हो सकती है। हो सकता है कि उनके पास आपके सवालों की जवाब है नहीं, उनके पास ऐसी कुछ बात करने के लिए आपको दिलासा दे देकर थक गए कि थोड़ा सा धीरज रखो, थोड़ा सा, लेकिन आप रोज वही बात नहीं कह सकते, तो उन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया है। इसका मतलब ये नहीं कि प्यार खत्म हो गया तो ब्लॉक किया, ये नहीं हो सकता है। तो रिश्ता जुड़ते हुए मुझे नजर आता है। देखिए यहाँ पर फ्यूचर को लेकर सीरियस है ये पर्सन। फ्यूचर में ये पर्सन प्लान कर रहे हैं, आपके साथ फ्यूचर प्लान कर रहे हैं, आपको लेकर आगे जाने के बारे में प्लान कर रहे हैं, आपके साथ कहीं ना कहीं मुझे ये फील हो रहा है कि ये पसंद करते हैं आपको, या आपके साथ फ्यूचर में कहीं ना कहीं आपको एज अ लाइफ पार्टनर मान चुके हैं, तो आपकी जगह और किसी को नहीं दे सकते। तीन नंबर की आज क्या बात है, three three three, angel number three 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 आपको जरूर क्लेम करना चाहिए, पॉजिटिव नंबर है। और इस इसमें मुझे यहाँ पर ये लगता है कि फैमिली मानेगी, पर्सन दूर रहकर सोच रहे हैं, अकेलापन इस पर्सन को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, ये सात समंदर पार करके आपकी तरफ आने के लिए रेडी हो गए हैं। फ्यूचर को लेकर आपके साथ फोकस्ड है, बहुत ज़्यादा सीरियस है, बहुत ज़्यादा, और ये आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। ये मैरिज के बारे में ही प्लान कर रहे हैं, या आपके साथ रिश्ता रखना ही है इस पर्सन को। रिलेशनशिप फिर से जुड़ते हुए मुझे नजर आता है। और मार्च महीना और जनवरी महीना आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने वाला है। जनवरी से लेकर मार्च महीने में बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है। तो ये पंद्रह दिन की एनर्जी हम चेक कर रहे हैं, जहां पर पर्सन हो सकता है ट्रैवल करके आ सकते हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं, अगर आपका लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, या अगर आप एक ही सिटी में रहते हैं तो ये पर्सन आपके साथ बात करना चाहते हैं, आपके साथ इंटरेक्ट करना चाहते हैं, और इनको जो हो रही है तकलीफ ना, वो वो बताना चाहते हैं, क्योंकि वो अकेलापन यहाँ पर मुझे नजर आता है।
यहाँ पर टू ऑफ कप्स नहीं है बल्कि थ्री ऑफ वॉन्ड्स है, यानी कि कहीं ना कहीं एक ही इंसान अकेला पड़ा है या पड़ी है और दूर है और वहां से उनको अकेलापन बहुत ज्यादा तकलीफ दे रहा है कि अकेलापन मुझे दूर करना है, ऐसी उनकी एनर्जी। और मुझे ये ब्यूटीफुल एनर्जी लगती है इसलिए क्योंकि सीरियसनेस दिखाई देता है इस पर्सन का, आपको लेकर सीरियस हो जाना, आपको लेकर सोचना, ये मुझे दिखाने की कोशिश करता है कि ये इंटरेस्टेड अभी भी है आप में, आपके बारे में वो सोच रहे हैं तो आपके साथ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं। कहीं ना कहीं पॉजिटिव एनर्जी है। Three of wands, Aries, Leo, Sagittarius, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि। यहाँ पर चार कार्ड्स आए हैं एरीज, लियो, सैजिटेरियस के, जो कि मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि हो सकती है आपकी या आपके पार्टनर की। और उसमें से तीन कार्ड्स बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। देखिए यहाँ पर फिर से पॉजिटिव कार्ड आया है कि बैलेंस आ रहा है आपकी जिंदगी में। अभी तक जो चीजें नहीं हो रही थी या जो चीजें आपके मुताबिक नहीं हो रही थी, जो चीजें आपको लग रहा था कि रिश्ता एक तरफा है या मैं ही प्यार करता हूं, मैं ही प्यार करता हूं, मेरे पार्टनर को तो कुछ पड़ा ही नहीं है, मेरे प्यार का एहसास नहीं है, तो वो हो रहा है। यहाँ पर पर्सन आपको लेकर सीरियस हो रहे हैं। पर्सन जितना आप प्यार करते हो उनसे उतना ही आपको वो रिटर्न में प्यार करना चाहते हैं। ये पर्सन का क्राउन चक्र अगर ब्लॉक था और ये आपके बारे में नहीं सोचना चाहते थे तो आपको लेकर सोच रहे हैं, आपको लेकर सोच रहे हैं, आपको लेकर सीरियस हो रहे हैं। ये पर्सन का हार्ट चक्र भी काम कर रहा है, इनका दिल अभी आपके लिए धड़कने लगा है, आपको याद करने लगा है, आपके बारे में सपने देख रहे हैं। साथ ही साथ एंजल्स की ब्लेसिंग्स भी यहाँ पर है। एंजल्स की तरफ हो सकता है कि ये पर्सन TAROT card reading ले रहे हैं किसी से या TAROT कार्ड के वीडियोस देख रहे हैं, इनको भी कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिल रहा है कि मुझे जाना है वापस। कहीं ना कहीं इनका दिल आपको लेकर, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ना कि अभी तक ये पर्सन थोड़े से इम्बैलेंस थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं इम्बैलेंस थे पर्सन, या आपको लेकर उनको लगा था कि रिश्ता जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा, सीरियसनेस नहीं था इस रिश्ते को लेकर, मतलब इन्होंने भगवान के ऊपर छोड़ दिया था, ये खुद से एक्शन नहीं ले रहे थे। जो होगा भगवान की मर्जी होगी। थोड़े लोग होते हैं ना कि भगवान की मर्जी होगी तभी होगा, ऐसा सोचते हैं। तो ये, ये पर्सन भी ऐसे ही सोच रहे थे कि भगवान की मर्जी है तो हम लोग मिलेंगे, ऐसी सोच हो सकती है। कुछ और कार्ड्स भी लेते हैं और चेकआउट करते हैं आपके पर्सन की क्या है आज फीलिंग्स आपको लेकर। यहाँ पर ऑलरेडी दो कार्ड्स आ चुके हैं, जो कि है जजमेंट का कार्ड और नेक्स्ट है यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि पर्सन अभी भी उम्मीद लगाए बैठे हैं कि आप उनको कॉल करोगे, आप उनको मैसेज करोगे, या फिर वो देखना चाहते हैं कि जितने वो बेचैन हैं क्या आप भी हैं, आप भी उनको याद कर रहे हो, आप भी उनको मिस कर रहे हो। हो सकता है कि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो, क्योंकि यहाँ पर फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कुछ बातें हैं ना कि आजकल आपको कहीं ना कहीं लगता है कि मुझे थोड़ा रुकना चाहिए, पर्सन को सब करने दो, या उनको लगता है कि मुझे थोड़ा चुप रहना चाहिए, आप सब कुछ करो, आप उनसे बात करो, आप उनके पीछे पड़ो। कहीं ना कहीं एक दूसरे को मतलब आप टेस्ट कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं कि अभी भी प्यार है या नहीं है। आपको पता है, आपका दिल ये कहता है कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं, वो आपको धोखा नहीं देंगे, या फिर आगे फ्यूचर उनके साथ है, ये आपको पता है। लेकिन फिर भी ऐसा होता है ना कि जलाने के लिए या देखने के लिए या चेक करने के लिए कि अभी भी पहले जैसे मेरा मेरे से प्यार करता है या नहीं करता है आप, आपका पर्सन, ये आप देखना चाहते हैं। सेम सिचुएशन आपके पर्सन की है, लेकिन दोनों कार्ड्स मुझे ये कहता है कि न्यू बिगनिंग है इस रिश्ते में, एंजल्स की ब्लेसिंग्स है। जैसे कि यहाँ पर टेम्परेंस के बाद अगर जजमेंट का कार्ड आया है तो रिश्ता हंड्रेड परसेंट जुड़ेगा। ये रिश्ता कभी खत्म नहीं कर सकते आपके पार्टनर, ना ही आपको धोखा दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये पर्सन नहीं, जैसे कि ना बहुत कुछ उतार चढ़ाव देखे हैं अपनी जिंदगी में। अगर no contact चल रहा है बहुत टाइम से तो बहुत बुरा वक्त रहा है इस पर्सन का। और जैसा होता है ना कि हम <clears throat> किसी को चीट करते हैं या किसी का दिल तोड़ देते हैं, किसी को धोखा देते हैं, तो हमारी जिंदगी में फिर परेशानी शुरू हो जाती है। और फिर हम भगवान से पूछने लगते हैं कि मेरी जिंदगी में ऐसा क्यों, ऐसा वक्त क्यों आया, मैंने किसी का क्या बिगाड़ा। तो कहीं ना कहीं एंजल्स और डिवाइन आपको कहने की कोशिश करते हैं। तो ये कार्ड सबसे पॉजिटिव है जजमेंट का, याद रखिए। और 20 दिन की एनर्जी है, जैसे हम चेकआउट कर रहे हैं 15 दिन की एनर्जी की क्या बदलाव आएगा, तो यहाँ पर 20 नंबर का कार्ड है, तो हो सकता है 15 से 20 दिन के अंदर रीयूनियन हो, पर्सन खुद चलकर आपके पास आए, पर्सन खुद आपको कॉल मैसेज करे। पर्सन ने अगर ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक कर सकते हैं, रिश्ता जुड़ते हुए। और रिश्ता सिर्फ जुड़ेगा नहीं बल्कि बातें आगे बढ़ती हुई नजर आती है। यानी कि हो सकता है कि रिश्ता फिक्स करे, उनकी फैमिली मान जाए, फैमिली आपकी तरफ आ जाए, ऐसा कुछ हो रहा है, मतलब बहुत बड़ा पॉजिटिव बदलाव आ रहा है। आज की रीडिंग में बहुत सारे कार्ड्स यहाँ पर पॉजिटिव है और कुछ कार्ड यहाँ पर नेगेटिव है। बाकी अगर देखा जाए तो ओवरऑल एनर्जी बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, जो कि आपको क्लेम जरूर करना चाहिए। नेक्स्ट कार्ड लवर्स का, एक दूसरे के लिए जरूर बने हैं आप लोग, और ये डिवाइन कनेक्शन हो सकता है, ये सोलमेट कनेक्शन हो सकता है। यहाँ पर मुझे ये पर्सन कहीं ना कहीं मुझे लगता है ना कि बहुत ज्यादा अट्रैक्टेड है आपकी तरफ। आपकी जो पार्टनर है ये आपको बहुत ज्यादा खूबसूरत मानते हैं या खूबसूरत आप हो, आपको वो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है ना कि आपकी तारीफ कर रहे हैं मन ही मन में कि आपके जैसा और कोई खूबसूरत है ही नहीं इनकी आंखों में, या इनके लिए आप में जो बात है वो किसी और में बात नहीं है। चाहे वो हर किसी में वो आपकी तरह आपकी बातें, आपकी आदतें ढूंढने की कोशिश करते हैं कि काश उनके ऑफिस में या जहां पर वो जाते हैं आते हैं ट्रैवल करते हैं आपके जैसा कोई हो तो नहीं, हो नहीं सकता। आपके जैसा रिप्लेसमेंट कोई नहीं हो सकता, या आपके जैसा पागलों जैसा चाहने वाला कोई नहीं हो सकता, या आपके जैसे इस पर्सन के नखरे उठाने वाला कोई नहीं हो सकता। ये सब चीजें इस पर्सन को आपकी तरफ और ज्यादा आकर्षित कर रही है।
यानी कि जब आपको लगता है ना कोई इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा अनमोल है या बहुत ज़्यादा जैसे कि ब्यूटीफुल है या बहुत ही आप कहते हैं ना कनेक्शन बन जाता है, आप फील कर पाते हैं उस पर्सन से कनेक्शन, अपनापन, तो ये पर्सन आपकी तरफ अपनापन फील कर रहे हैं। दोनों एक दूसरे की तरफ, ऐसा नहीं कि एक तरफा प्यार है, दोनों की तरफ से प्यार है मुझे दिखाई देता है। और साथ ही साथ एंजल्स की ब्लेसिंग्स भी यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। आज देखा आपने कि तीन कार्ड एंजल्स के हैं, जहां पर 14 नंबर, 6 नंबर, 20 नंबर आपको जरूर क्लेम करना चाहिए। तीनों कार्ड्स में एंजल्स की ब्लेसिंग्स हैं। <clears throat> तो मुझे डिवाइन कनेक्शन दिखाई देता है और सोल मेट, जैसे कि आप दोनों की आत्मा जुड़ी हुई है और लास्ट लाइफ में या पास्ट लाइफ में आप दोनों एक दूसरे के करीब थे, एक दूसरे से कुछ ना कुछ आप दोनों का रिश्ता रहा है और इस जन्म में भी आप मिले हो, ऐसा मुझे लगता है। कहीं ना कहीं पिछले जन्म में सक्सेसफुल था आप दोनों का प्यार और इस जन्म में हो सकता है कि कुछ दिक्कतें हो या ना हो, या एक दूसरे को समझने में कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है, लेकिन मुझे लगता है कि रिश्ता आगे तक जाएगा। पॉजिटिवली मुझे लगता है कि रिश्ता आगे तक जरूर जाएगा। और देखेंगे कुछ कार्ड्स लेकर कि क्या है आपके लिए गाइडेंस, आगे क्या होगा, और एंजल गाइडेंस भी देख लेंगे। फोर ऑफ कप्स, कहीं ना कहीं पर्सन कंफ्यूजन दूर करना चाहते हैं। एक चार नंबर का कार्ड है पॉजिटिव, एक यहाँ पर नेगेटिव है, यानी कि अगर कंफ्यूजन था इस रिश्ते के बारे में, कुछ क्लैरिटी चाहिए थी पर्सन को और वक्त लिया था पर्सन ने कि मुझे और वक्त चाहिए सोचने के लिए, मुझे वक्त चाहिए अपने फैमिली को राजी करने के लिए, मुझे वक्त चाहिए अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, ऐसी कुछ चीजें हो सकती तो ये होती हुई नजर आती है मुझे। नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर है सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स, यानी कि पर्सन ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हैं, पर्सन बदल चाहते हैं, पर्सन आपको लेकर कहीं मूव ऑन करना चाहते हैं, आगे लेकर जाना चाहते हैं। भले इनको कोई रोकने की कोशिश करता है तो इनको कोई अभी फर्क नहीं पड़ता है। इन्होंने अपना खुद डिसीजन बना लिया है कि आपके साथ उनको आगे बढ़ना ही है। तो अगर इन्होंने सोचा है तो खरे उतरेंगे अपनी बात पर। ईगो एटीट्यूड में हो सकते हैं पर्सन, या हो सकता है कि कोई इनकी जिंदगी में या इनकी फैमिली में है जो कि सख्त हो सकते हैं, कास्ट को मानने वाले हो सकते हैं, एज डिफरेंस को मानने वाले हो सकते हैं, सोसाइटी के बारे में सोचने वाले हो सकते हैं, या इन इनकी फैमिली में ऐसा कोई इंसान हो सकता है जो कि पब्लिकली रिनाउंड हो सकता है, यानी कि पब्लिकली फेमस हो सकते हैं, जैसे कि कोई सेलिब्रिटी हो सकते हैं, कोई जज या कोई डॉक्टर हो सकते हैं जिनको बहुत सारे लोग जानते हैं, या किसी कंपनी के मैनेजर हो सकते हैं जो ज़्यादा पहचान में आते हैं, बहुत लोग जानते हैं उनको, फैमिली को, और ऐसे लोगों को मतलब बातें बनाते हैं कि कैसे तुमने बहू लाई है या कैसे तुमने दूल्हा पसंद किया है, ये भी बातें हो सकती है।
तो ये चीज कहीं ना कहीं मुझे लगता है ना कि ये पर्सन को मायने नहीं रखती है जब वो आपसे प्यार करते हैं। उनका दिल यही कहता है कि आप उनके लिए परफेक्ट हो, भले लोग कुछ भी बातें बनाएं या फिर लोगों की सोच कैसी भी हो, वो सोच रहे हैं पॉजिटिवली आपके बारे में और वो करना चाहते हैं। जरूर यहाँ पर सिक्स नंबर आपको जरूर क्लेम करना है, छह नंबर का कार्ड और फिर से छह नंबर का कार्ड। ये कार्ड ये कहता है कि कोई आपको चाहने वाला, कोई जिससे आप प्यार करते हो, वो पर्सन लौट कर आपकी जिंदगी में आ रहे हैं। बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है कि कोई लौट कर आपकी जिंदगी में आ रहे हैं। साथ ही साथ ये कार्ड मुझे ये भी कहता है ना कि जैसे कि बचपन का प्यार हो सकता है, ये पर्सन को आप बहुत टाइम से जानते हो, नेबर्स रह चुके हो, एक ही बिल्डिंग में रहते हो, एक ही सोसाइटी में, एक ही गांव में रहते हो, एक ही जगह पर काम करते हो, एक ही स्कूल था आप लोगों का, एक ही कॉलेज हो सकता है, या पढ़ाई करते हैं एक ही जगह पर, जॉब करते हैं एक ही डिपार्टमेंट, ऐसा कुछ हो सकता है। जैसे कि पुलिस डिपार्टमेंट में दोनों हैं या दोनों ही डॉक्टर्स हैं, दोनों लॉयर्स हैं, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पर नजर आता है। सिमिलर प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं या बहुत नजदीक किया है आप दोनों के बीच और बहुत टाइम से रिश्ता है, ये मुझे फील होता है। यहाँ पर एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग्स भी मुझे दिखाई देते हैं, जैसे कि ना पूर्वजों के आशीर्वाद है आपके ऊपर, आपके पार्टनर के ऊपर, और वो भी चाहते हैं कि आप दोनों एक हो। ये बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है, six of cups. Ancestors blessings मुझे दिखाई देती है। या फिर आपको आप ऐसा लगता है ना कि जैसे आप बहुत पुराने घर में रहते हैं, जैसे कि आपके पिताजी के पिताजी, नाना जी, दादाजी, उनके पिताजी का घर है और वही उसमें आप रहते हैं, बहुत पूर्वजों का घर है उसमें आप रहते हो, या आपके पार्टनर एक ऐसे पुराने घर में रहते हैं जो कि बहुत पीढ़ियां उसमें रह चुकी हैं, ये भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। टू ऑफ सोर्ड्स है कि पर्सन अपने आप को समझा कर डिसीजन लेने वाले हैं, ब्रेकअप खत्म करने वाले हैं, मून की एनर्जी है तो ब्रेकअप खत्म करना चाहते हैं। ब्रेकअप ब्रेकअप की वजह से उनको तकलीफ हो रही है जितनी कि आपको भी तकलीफ हो रही है। लड़ाइयाँ खत्म करना चाहते हैं या फिर वो हासिल करना चाहते हैं आपको। पॉजिटिव वे में अगर फाइव ऑफ सोर्ड्स को देखा जाए तो वो हासिल करना चाहते हैं, आपको जीतना चाहते हैं, वापस अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं आपको। और कंप्लीशन, ब्यूटीफुल कार्ड है कंप्लीशन, फैमिली कंप्लीट होते हुए नजर आती, शादी जुड़ती हुई नजर आती है, शादी होकर आप आगे बढ़ते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर हैप्पी फैमिली, जैसे कि माँ बाप है, बच्चे हैं, आगे आप शादी करके फैमिली अपनी बसा रहे हैं या शुरुआत कर रहे हैं, ये मुझे यहाँ पर नजर आते हैं। अगर आप मैरिड हैं और डिवोर्स लेने के बारे में सोच रहे हैं तो मुझे लगता है कि डिवोर्स नहीं होगा, इरादा उनका चेंज हो सकता है। अगर ऑलरेडी डिवोर्स है लेकिन बच्चों की वजह से आप दोनों एक दूसरे से रिश्ता रखा हुआ है तो वो कंटिन्यू होगा। कहीं ना कहीं मुझे लगता है ना कि डिवोर्स के बाद भी आप फ्रेंड्स जैसे रहते हैं, सेपरेट हुए हैं, पति पत्नी सेपरेट है, लेकिन बच्चों की वजह से आप दोनों एक दूसरे के करीब हैं या एक दूसरे को मतलब जुदा नहीं हो सकते, अलग नहीं हो सकते, क्योंकि बच्चे हैं छोटे, उनके ऊपर क्या फिर इफेक्ट हो जाएगा, ये सोचकर आप एक दूसरे से दोस्त की तरह रहते हैं। ये भी मुझे यहाँ पर नजर आता है किसी की फीलिंग्स। तो ये रिश्ता अटूट है। <clears throat> चाहे आप हस्बैंड वाइफ हैं, चाहे आप बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हैं, चाहे आप डिवोर्सी हैं या किसी भी टाइप के और रिश्ते में हैं, तो भी मुझे लगता है कि अटूट यहाँ पर रिश्ता मुझे दिखाई देता है और आगे फ्यूचर इसका बहुत ही बेहतर है। लकी नंबर्स की बात करेंगे जल्दी से। नौ नंबर, छह नंबर लकी है, एक नंबर, तीन नंबर लकी है, उसके बाद छह, चौदह, तीन नंबर, दो नंबर, चार, बीस नंबर लकी है, उसके बाद चार नंबर, छह नंबर, दस नंबर लकी है। राशियों की बात करते हैं यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, एरिस, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि और कन्या राशि। यहाँ पर जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि बहुत ही स्ट्रांगली उठकर आई है, साथ ही साथ एरीज यानी कि मेष राशि बहुत स्ट्रांगली उठकर आई है और उसके बाद सैजिटेरियस धनु राशि बहुत ही स्ट्रांगली उठकर आई है। कैंसर भी है यहाँ पर जो कि स्ट्रांगली मुझे दिखाई देती है, लिब्रा भी है, तुला राशि। ओवरऑल एनर्जी बहुत ही पॉजिटिव है, अटूट रिश्ता है और ये रिश्ता फिर से जुड़ रहा है। पंद्रह दिन में, आने वाले पंद्रह दिन में बहुत बड़ा बदलाव आपकी जिंदगी में आ सकता है। जिस पर्सन की आपने उम्मीद नहीं की है कि वो पर्सन आपको कॉल करेंगे, वो पर्सन आपसे बात करेंगे, रिश्ता लेकर आएंगे, आपसे अचानक मिलने आएंगे, वो चीजें यहाँ पर होते हुए नजर आता है कि रिश्ता जुड़ते हुए, शादी तक रिश्ता जाते हुए, बातें बढ़ती हुई मुझे नजर आती हैं और पॉजिटिव हो रहा है आपकी जिंदगी में। सो, आज की रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.